नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त दीपक और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Excellence Technology. दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Python List के built in functions and built in methods. ये दोनों क्या होते हैं, ये कैसे यूज़ किए जाते हैं, इन सभी को आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ये आपको आने वाले Python के प्रोग्राम्स में काफ़ी आगे और हेल्प करने वाली है। और दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोगों के आ, मुझे मैसेज आ रहे हैं व्हाट्सएप पे कि सर नोटिफिकेशन नहीं आती है। तो नोटिफिकेशन इसलिए नहीं आती है क्योंकि आप लोगों ने बेल आइकन पे क्लिक नहीं कर रखा है, तो आप बेल आइकन पे भी साथ साथ जरूर क्लिक करें। तो सबसे पहले देख लेते हैं बिल्ट इन Functions हमारे पास क्या हैं। बिल्ट इन Function List के अंदर हमारे पास length, max, min, sum, sorted list, any and all. ये और भी काफ़ी सारे फंक्शन हैं, लेकिन मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन निकाले हैं, उन्हीं को हम प्रैक्टिकल अभी करेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम अपने पाईचार्म की तरफ। ये रहा मेरा पाईचार्म ऑलरेडी ओपन है और सबसे पहला फंक्शन था हमारा लेंथ के लिए। तो लेट्स से सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक लिस्ट बनाई है। लिस्ट के अंदर मैंने कुछ वैल्यूज़ जो है वो लेट्स से डाल दी हैं। ये मैंने कुछ वैल्यूज़ डाल दी हैं। L E N function use होता है लिस्ट की लेंथ को पता करने के लिए। लेट्स से मैंने लिखा प्रिंट एल ई एन और आपको लेंथ पता करनी है ए लिस्ट की। मैंने लिस्ट जो क्रिएट की थी और इसको मैं जब यहाँ से रन करूँगा तो आप देखिए नीचे आपको आउटपुट में क्या लिखा रहा है, सेवन। तो इसकी टोटल लेंथ क्या है, सेवन। लेंथ लिस्ट का आप ख्याल रखिएगा, जो लेंथ शुरू होती है वो हमेशा वन से शुरू होती है और एरे हमेशा ज़ीरो से शुरू होता है, तो इसमें आपने कंफ्यूज नहीं हो जाना है। देखिए one two three four five six and seven, तो टोटल इसके अंदर कितनी वैल्यूज़ हैं, सेवन। तो ये कहाँ से शुरू हो रहा है इसका इंडेक्स, जो लेंथ मतलब कहाँ से काउंट होती है, वन से काउंट होती है। तो चलिए दोस्तों ये था लेंथ के लिए। इसी तरह आपको देखना है कि हमारी इस लिस्ट के अंदर, इस पूरी लिस्ट के अंदर जो है आ, सबसे बड़ी वैल्यू वो कौन सी है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इसका मैक्स फंक्शन। जैसे मैंने लिखा प्रिंट मैक्स, मैक्स वैल्यू को प्रिंट करा दें किसमें से, ए वाली लिस्ट में से। मैं इसको रन करूंगा तो देखिए आउटपुट में आपके पास अब क्या आ रहा है, थर्टी फोर। तो इसमें से सबसे बड़ा कौन सा है, थर्टी फोर। इसी तरह हमारे पास मिन होता है, मिन के साथ आप क्या देख सकते हैं, जो सबसे छोटी वैल्यू है आप उसको चेक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको डाला और रन किया तो देखिए यहाँ पे स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट वैल्यू जो है Python List में से आप इसका बिल्ट इन Function मैक्स या मिन को यूज़ करके गेट कर सकते हैं। इसी तरह लेट से मुझे सभी वैल्यूज़ का सम करना है, मैं सभी का सम करना चाहता हूँ, तो उस केस में मैं इसका सम फंक्शन यूज़ कर सकता हूँ। मैंने डाला सम और किसका कराना है, ए लिस्ट का मेरे को सम कराना है, और यहाँ पे मैंने इसको रन किया तो देखिए यहाँ पे टोटल आउटपुट आ रही है सेवेंटी सिक्स। इन सभी का टोटल क्या है हमारे पास, सेवेंटी सिक्स। तो ये है इसका सम फंक्शन।
सम फंक्शन जो है ये आ, आपका स्ट्रिंग के ऊपर काम नहीं करेगा, ये आप ख्याल रखना। इसी तरह आपको अगर लिस्ट को सॉर्ट करना है, आप इसको सॉर्ट भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो लेट से उसके लिए क्या चलता है, print S O R T E D sorted, और आपको ए लिस्ट को सॉर्ट कराना है। और मैं इसको यहाँ पे रन करूँगा तो देखिए लिस्ट हमारे पास सॉर्ट हो गई है। पहले क्या था हमारे पास three six four eight nine, अब क्या आ गया three four six eight nine twelve thirty four. तो हमारे पास लिस्ट यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट जो है वो हो चुकी है। इसी तरह हमारे पास जो इसका अपना एक फंक्शन आता है लिस्ट, वो किसी भी डेटा टाइप को लिस्ट में कन्वर्ट कर सकता है। अब लेट से मैंने यहाँ पे लिखा लिस्ट और मैंने इसके अंदर एक स्ट्रिंग पास करा दी, लेट से E X C E double L E N C E excellence. अब ये मेरे पास क्या है, मैं इसको प्रिंट भी करा लेता हूँ साथ साथ, प्रिंट। तो एक्सीलेंस हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक्सीलेंस हमारे पास यहाँ पे एक स्ट्रिंग है, लेकिन मैंने यहाँ पे लिस्ट फंक्शन यूज कर लिया है, तो वो क्या करेगा, एक्सीलेंस को लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। लिस्ट में कन्वर्ट करने के लिए वो क्या करेगा, ई को अलग एलिमेंट मानेगा, एक्स सी ई सभी को अलग अलग एलिमेंट कंसिडर कर लेगा और एक लिस्ट की फॉर्म में हमें दिखा देगा। ये देखिए, तो इसने क्या किया, इसको लिस्ट में कन्वर्ट कर दिया यहाँ पे। तो ये हमारे पास अब इंडेक्स्ड हो गया है ज़ीरो वन टू। वैसे तो हमारे पास स्ट्रिंग भी इंडेक्स्ड होती है, लेकिन अब ये लिस्ट की फॉर्म में आ गया, तो अब आप इसके ऊपर लिस्ट के ऑपरेशन जो है वो परफॉर्म इसके ऊपर करवा सकते हैं। इसी तरह अगर आपको, जैसे मैंने कराना है प्रिंट लिस्ट, तो अगर मैं यहाँ पे वैल्यू दूंगा ये, तो ये इसको कन्वर्ट लिस्ट के अंदर नहीं करेगा, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, एक इंटीजर है। तो देखिए आपके हमारे पास इसकी कोई, आप नीचे देखिए इसका ये हमारे पास एरर आ रहा है कि list six seven eight int object is not iterable. Iterable object चाहिए, इंटीजर जो ये जो वैल्यू है ये एक सिंगल वैल्यू है, ये आइटरेबल नहीं है। ये आइटरेबल कब बनेगी, जब मैं इसको कन्वर्ट कर दूंगा स्ट्रिंग के अंदर। अब ये मेरे पास स्ट्रिंग केस बन गया। अब मैं अगर इसको रन करूंगा तो देखिए यहाँ पे ये बन चुका है सिक्स सेवन एट, क्योंकि अब ये आइटरेबल है। अब ये क्योंकि स्ट्रिंग का अपना इंडेक्स होता है, ये है ज़ीरो वन टू, तो आइट्रेशन जो है इसके ऊपर परफॉर्म हम लोग कर सकते हैं, इसलिए हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं लिस्ट के अंदर। इसके बाद हमारे पास, मैं इसको इसको मैं हटा देता हूँ अब, ताकि देखिए इसके बाद हमारे पास आता है एनी फंक्शन। एनी फंक्शन क्या करता है, इसको लिस्ट के अंदर किसी भी एक आइटम की वैल्यू ट्रू चाहिए होती है। ट्रू मीन्स कोई ना कोई एक वैल्यू लिस्ट के अंदर हो, बाकी चाहे लिस्ट सारी ब्लैंक हो। अब लेट से मैंने यहाँ पे ये हमारी ए लिस्ट थी, मैंने ये भी ब्लैंक ले लिया, ये भी ब्लैंक ले लिया और यहाँ पे वैल्यू ले ली फोर। अब अगर मैं चेक करूँगा प्रिंट, ये बुलियन रिजल्ट देता है हमें। अगर मैं लिखूँगा प्रिंट एनी ए, तो इसके अंदर देखिए ये वैल्यू भी हमारे पास फॉल्स है क्योंकि खाली है, ये भी फॉल्स है, खाली है, लेकिन फोर एक वैल्यू इसके अंदर एग्जिस्ट करती है, तो ये रिजल्ट हमें क्या देने वाला है यहाँ पे, ट्रू, क्योंकि इसको एनी फंक्शन को कोई एक एलिमेंट लिस्ट के अंदर एग्जिस्ट होना चाहिए। अगर एक एलिमेंट भी एग्जिस्ट नहीं करता तो आपके पास आउटपुट क्या आएगी, फॉल्स। अब लेट्स से मैंने इसको भी क्या कर दिया, ब्लैंक कर दिया, तो आपके पास देखिए यहाँ पे आउटपुट क्या हो गया है, फॉल्स हो गया है, यहाँ पे आउटपुट फॉल्स हो गया है। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे डाल दूँ ज़ीरो तो भी आपके पास आउटपुट क्या है, फॉल्स, क्योंकि ज़ीरो भी किसके बराबर होता है, खाली ब्लैंक के बराबर होता है। तो एनी फंक्शन लिस्ट में आप ये चेक कर सकते हो, अगर आपके पास कोई डेटा कहीं सर्वर से या कहीं से भी आ रहा है और आप देखना चाहते हो कि लिस्ट में कुछ आ भी रहा है, लिस्ट के अंदर सारे एलिमेंट्स खाली हैं, मतलब वो है ही नहीं है कुछ उसमें, तो आप लोग इसका यूज़ जो है वो इसके अंदर कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास आता है ऑल। इस ये हमें तब ट्रू रिजल्ट देगा अगर इसके अंदर सभी एलिमेंट्स के पास अपनी एक वैल्यू है। अगर इस कोई एक भी खाली होगा तो रिजल्ट फॉल्स आ जाएगा। अब लेट से मैंने यहाँ पे वैल्यू दे दी फोर फाइव और यहाँ पे दे दी कोमा सेवन लेट से, और मैंने इसको यहाँ से रन किया तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट आ रहा है ट्रू, क्योंकि अभी हम एनी फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ ऑल फंक्शन यूज़, तो देखिए ये आ गया हमारे पास ऑल फंक्शन का। ऑल फंक्शन का रिजल्ट क्या है, ट्रू, क्योंकि सभी वैल्यूज़ के पास आ, सभी के पास एलिमेंट्स के पास अपनी अपनी वैल्यू है। लेकिन एक को ब्लैंक छोड़ देता हूँ तो रिजल्ट क्या कन्वर्ट हो जाता है आपका, फॉल्स, क्योंकि ऑल फंक्शन चेक करता है कि आपकी लिस्ट के अंदर सभी एलिमेंट के पास वैल्यू हो, सभी एलिमेंट वैल्यू के साथ हो। अगर एक भी खाली होगा तो वो रिजल्ट क्या दे देगा आपको, फॉल्स रिजल्ट दे देगा। तो ये था इसका ऑल फंक्शन। तो चलिए दोस्तों एक बार चलते हैं यहाँ पे length, max, min, sum, sorted list, any, all, ये फंक्शन हमने कर लिए हैं। इसके साथ और काफ़ी सारे इसके बिल्ट इन फंक्शंस हैं, उनकी जो रेफरेंस है वो सारी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक पे, आप वहाँ पे क्लिक करके उसको देख सकते हैं। क्योंकि इनबिल्ट फंक्शन है तो इनकी जो फंक्शनैलिटी है वो ऑलरेडी डिफाइंड है, तो इस इसका ज़्यादा मतलब हम लोग इसमें लॉजिक्स ज़्यादा लगा नहीं सकते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कौन सा फंक्शन आपके पास अवेलेबल है, ताकि आप अपने काम को छोटा कर सकें, अपने कोड को आप छोटा कर सकें। इसके बाद चलते हैं बिल्ट इन मेथड्स में। बिल्ट इन मेथड्स हमारे पास इसके हैं append, insert, remove, pop, reverse, clear, index, count, sort and reverse. इसके अलावा और भी काफ़ी सारे मेथड्स हैं, लेकिन मैंने जो मेरे को इंपॉर्टेंट लगे मैंने सिर्फ वही वही आप लोगों को अभी इसके अंदर करवाऊंगा। तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले एक लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं। मैंने तो ऑलरेडी एक लिस्ट क्रिएट कर रखी है, मैंने यहाँ पे ले, ले लिया इसको, हम जैसे मैंने ले लिया four seven two eight nine three let say comma seven comma two.
मैंने अब यहाँ पे एक लिस्ट बना ली है और सबसे पहला फंक्शन जो था हमारे पास वो अपेंड फंक्शन था। अपेंड फंक्शन क्या करता है? अपेंड फंक्शन आपकी लिस्ट के एंड में अगर आपको नया एलिमेंट ऐड करना है, कोई भी नया एलिमेंट ऐड करना है, तो अपेंड फंक्शन आपकी लिस्ट के एंड में उस एलिमेंट को ऐड कर देगा। अब लेट से मैंने लिखा ए डॉट अपेंड। अपेंड आपको क्या करना है, मैंने एक नई वैल्यू अपेंड करनी है, लेट से 90, और 90 को अपेंड किया और मैंने यहाँ पे प्रिंट करवा लिया लिस्ट को और इसको देखा तो देखिए, तो आप देखिए यहाँ पे आउटपुट में अब 90, पहले आपके पास लिस्ट 2 तक थी, 90 आपके पास अपेंड हो गया है लिस्ट के एंड में। तो ये है इसका अपेंड फंक्शन जो आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। एक हमारे पास होता है इंसर्ट फंक्शन। इंसर्ट फंक्शन क्या करता है, एक स्पेसिफिक पोजीशन पे अगर आपको कोई वैल्यू इंसर्ट करनी है स्पेसिफिक इंडेक्स पे, तो आप इंसर्ट फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। अपेंड फंक्शन क्या करेगा, वो एंड में ही करेगा। लेकिन मैं चाहता हूँ, देखिए ये मेरे पास है जीरो पोजीशन, ये है फर्स्ट, ये है सेकंड पोजीशन और ये है थर्ड पोजीशन। मैं चाहता हूँ थर्ड पोजीशन पे एट की जगह पे यहाँ पे हो जाए लेट से 92। तो मैं क्या करूँगा, मेरे को यहाँ पे सबसे पहले इंडेक्स देना है, मेरे को बताना है कि ये है इंडेक्स थर्ड पोजीशन, क्योंकि zero one two three eight किस पोजीशन पे पड़ा है, थर्ड पोजीशन पे, तो मैंने इंडेक्स बता दिया थ्री और मेरे को लेके क्या आना है, 92 लेके आना है। और यहाँ पे ये होगी वैल्यू, और जब मैं इसको यहाँ पे प्रिंट कराऊंगा और आप देखिए यहाँ पे आपके पास आउटपुट में, यहाँ पे आप आउटपुट में क्या आ चुका है, four seven two ninety two. तो 92 ने क्या पोजीशन ली है, zero one two three, third position पे हमने इंसर्ट फंक्शन के साथ उसको इंसर्ट कर दिया है। इसी तरह हमारे पास आता है रिमूव फंक्शन। रिमूव फंक्शन के साथ आप स्पेसिफिक वैल्यू को रिमूव कर सकते हो, लेकिन वो वैल्यू आपको बतानी पड़ेगी। अब लेट से मैंने लिखा ए डॉट रिमूव। अब रिमूव क्या करना है मेरे को, लेट से मैंने 92 इसके अंदर इंसर्ट कर दिया था, ये रहा 92 मैंने इंसर्ट कर दिया था। लेट से हम लोग अब थ्री को रिमूव करते हैं, क्योंकि आपको पूरा इस लिस्ट में दिख रहा है। मैं डाल दिया कि भाई मेरे को थ्री को रिमूव करना है और, और यहाँ लिख दिया मैंने, कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, बार बार लिखना मेहनत का काम है। तो देखिए अब यहाँ पे आप देखेंगे मैंने क्या रिमूव करा दिया है, थ्री। तो इस लिस्ट में से आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री एग्जिस्ट नहीं करता है, क्योंकि मैंने उसको यहाँ से रिमूव कर दिया है। तो इसी तरह अब अगर आप चाहते हैं कि आपको एक स्पेसिफिक इंडेक्स से जो वैल्यू है वो रिमूव करनी है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं पॉप फंक्शन। ठीक है, रिमूव फंक्शन में आपने क्या किया था, रिमूव फंक्शन में आपने एलिमेंट, एलिमेंट की वैल्यू बताई, लेकिन पॉप फंक्शन के अंदर आप इंडेक्स बता सकते हैं कि किस इंडेक्स से वैल्यू को आपको रिमूव करना है। और रिमूव फंक्शन का मैं आपको एक और बड़ी अच्छी चीज़ बताता हूँ। मैं पहले इसको एक बारी ये अगर आपको समझ आ गए होंगे तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और इसको एक बार रन कर लेते हैं। तो ये आ रही है हमारे पास अभी आउटपुट, आप देखिए ये हमारे पास आउटपुट आ रही है four seven two eight nine six, हमारी लिस्ट जबकि ये थी। अब लेट से मैं यहाँ पे रिमूव करता हूँ टू को। अब देखिए टू इस लिस्ट में कितनी बार आ रहा है, एक तो यहाँ आ रहा है, एक यहाँ पे आ रहा है। अगर मैं इसको रन करूँगा तो देखिए यहाँ पे जो टू है वो सिर्फ एक बारी ही रिमूव हुआ है, क्योंकि जो उसको सबसे पहला मिलेगा वो सिर्फ उसी को रिमूव करेगा, बाकी को नहीं करेगा। तो मैंने यहाँ पे बताया था कि टू को रिमूव करना है, टू दो बार आ रहा है तो लॉजिकली तो दोनों को कर देना चाहिए था, लेकिन वो एक ही एलिमेंट को करेगा जो उसको सबसे पहला मिल जाएगा। तो ये इसके अंदर और एक हिडन फंक्शनैलिटी थी। उसके बाद हम देखते हैं पॉप फंक्शन कैसे काम करता है। अब लेट्स से कि आपको इसको भी हम कमेंट कर देते हैं। अब लेट्स से मुझे पॉप करवाना है, A dot pop. Pop function अगर हम पाइथन टू वर्जन में जाएं, पाइथन टू के अंदर, तो पॉप वर्जन वहाँ पे जो लास्ट इंसर्टेड आइटम होती थी उसको वो रिमूव कर लेता था। लेकिन अब इसके अंदर क्या है, जो पाइथन थ्री है इसके अंदर आप पर्टिकुलर इंडेक्स बता सकते हो। अब जैसे मैंने बताया कि मेरे को यहाँ से एट को रिमूव करना है, तो एट किस इंडेक्स पे पड़ा है, one zero one two three, तो ये थ्री इंडेक्स पे पड़ा है। तो मैंने यहाँ पे बात बता दिया कि भाई थ्री इंडेक्स से उड़ाना है। तो आप देखिए यहाँ पे थर्ड इंडेक्स से अब एट जा चुका है। देखिए अब आपको एट लिस्ट के अंदर नहीं मिलेगा क्योंकि उसने इंडेक्स से, स्पेसिफिक इंडेक्स से रिमूव कर दिया। अगर आपको इंडेक्स पे रिमूव करना है तो आप पॉप फंक्शन यूज़ करेंगे। अगर आपको एल, उसकी वैल्यू देके रिमूव करना है, स्पेसिफिक वैल्यू पता है, तो आप रिमूव फंक्शन का जो है you use इसके अंदर कर सकते हैं। इसी तरह हम लिस्ट को जो है वो रिवर्स भी कर सकते हैं। हमने जैसे पहले पढ़ा था कि लिस्ट को रिवर्स करने के लिए हम डबल कॉलम का यूज़ करते हैं और लिस्ट रिवर्स हो जाती है, लास्ट वीडियो में हमने देखा था। आ, लेकिन अभी अगर आप पाइथन लिस्ट को रिमूव रिवर्स करना है तो आप लिखेंगे ए डॉट रिवर्स, और अगर आप इसको प्रिंट कराएंगे तो देखिए आपके पास यहाँ पे लिस्ट जो है वो, देखिए यहाँ पे लिस्ट आपके पास रिवर्स हो चुकी है। अगर आप फ़ोन में देख रहे हैं तो आपको विजिबल होगा। तो देखिए यहाँ पे टू जो है वो फर्स्ट पोजीशन पे आ चुका है, सिक्स थ्री आपकी लिस्ट रिवर्स हो चुकी है। तो रिवर्स करने के लिए आप रिवर्स फंक्शन का भी यूज़ कर सकते हैं या आप डबल कॉलन का यूज़ भी है जो इसके अंदर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है क्लियर फंक्शन। अगर आपको लिस्ट को क्लियर करना है, क्लियर मीन्स एम्प्टी करना है, डिलीट नहीं करना है, एम्प्टी करना है। अगर मैं लिखूंगा ए डॉट क्लियर, मैंने लिख दिया ए डॉट क्लियर, तो यहाँ पे लिस्ट क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी, लेकिन डिलीट नहीं होगी। अब देखो यहाँ पे अगर मैं इसको रन करूँगा तो आपके पास लिस्ट तो अभी भी है, लिस्ट एग्जिस्ट करती है, लिस्ट के ब्रेसेस आ रहे हैं, लेकिन लिस्ट बाय डिफॉल्ट क्या है, ब्लैंक है, लिस्ट बाय डिफॉल्ट खाली है। तो इसकी जो बूलियन वैल्यू भी होएगी वो भी आपके पास फॉल्स ही होएगी। अगर आप यहाँ पे लिखेंगे देखिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, अगर मैं लिखूँगा प्रिंट बूल ए और इसको रन करता हूँ तो देखिए इसकी बूलियन वैल्यू क्या दिखा रहा है, फॉल्स दिखा रहा है। False means by default list खाली है, और बूल जो दिखाता है वो फॉल्स कब दिखाता है, जब कोई चीज़ एम्प्टी हो। तो यहाँ से आपको पता लग गया कि आपकी लिस्ट जो है वो एम्प्टी है। तो इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद हमारे पास आ जाता है इंडेक्स। अगर आपको पता करना है कि किसी एलिमेंट का क्या इंडेक्स है, लेट से आपको इंडेक्स नहीं पता है, अब हम हमें नाइन का इंडेक्स नहीं पता लेट से, अब हमें इसका इंडेक्स पता करना है। तो इसका इंडेक्स पता करने के लिए इसका इंडेक्स पता करने के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, ए डॉट इंडेक्स, और यहाँ पे प्रिंट ए डॉट इंडेक्स, और इंडेक्स किसका देखना है आपको, नाइन का देखना है। तो मैं इसको अगर रन करता हूँ तो ये देखिए पोजीशन क्या दिखा रहा है, यहाँ पे क्या दिखा रहा है, फोर। तो यहाँ पे हम देखते हैं zero one two three four, तो नाइन किस पोजीशन पे पड़ा है, फोर्थ पोजीशन पे। तो हमारे पास यहाँ पे इंडेक्स जो है उसका आ चुका है। तो इस तरह करके हम इंडेक्स का, एक स्पेसिफिक एलिमेंट का इंडेक्स जो है वो पता कर सकते हैं। फिर इसके बाद हमारे पास आ जाता है काउंट फंक्शन। काउंट फंक्शन क्या करेगा, अगर आप चाहते हैं कि आपने स्पेसिफिक काउंट करने हैं कि आपकी एक लिस्ट के अंदर एक एलिमेंट कितनी बार एग्जिस्ट करता है। अब लेट से हमने देखना है कि टू हमारे पास कितनी बार आ रहा है इसमें, तो टू हमारे इस पूरी लिस्ट में कितनी बार आ रहा है, वन टू, टू टाइम्स जो है वो टू आ रहा है। तो उसको चेक करने के लिए आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे प्रिंट ए डॉट काउंट, और काउंट किसका देखना है आपको, टू का देखना है। तो मैं रन करूँगा तो देखिए आउटपुट में क्या दिखा रहा है, टू, कि जो टू है वो टू टाइम्स एग्जिस्ट करता है। अगर मैं यहाँ पे लेट से कोमा डाल के टू और डाल देता हूँ, तीन बार ही हो गया, तो देखिए अब आउटपुट में क्या हो गया, थ्री, कि आपके पास जो ये है टू है वो कितनी बार आ रहा है, तीन बार इसके अंदर एग्जिस्ट करता है। तो ये है हमारे पास काउंट फंक्शन, ये आपको एक स्पेसिफिक वैल्यू कितनी बार अकर हो रही है वो बता देगा। और इसके बाद हमारे पास आता है सॉर्ट फंक्शन। वो क्या करेगा, आपकी लिस्ट को सॉर्ट कर देगा, ए डॉट सॉर्ट, सॉर्ट कर देगा उसको असेंडिंग ऑर्डर के अंदर। और सॉर्ट करने के बाद ये एक नई लिस्ट आपको दे देगा। और मैंने प्रिंट कराया ए को, तो देखिए यहाँ पे आपकी लिस्ट जो है वो, अगर आप यहाँ देखेंगे तो वो सॉर्ट जो है वो हो चुकी है। देखिए यहाँ पे two two three four six seven eight nine, तो ये आपके पास हो चुकी है इसकी सॉर्टिंग। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। और वीडियो को मैं फास्ट इसलिए चला रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी हो जाती है और आजकल टाइम की शॉर्टेज सभी के पास है, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा फास्ट रखता हूँ। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि समझने में दिक्कत आ रही है तो मैं एक, एक वीडियो को दो पार्ट्स में भी डिवाइड कर सकता हूँ। तो आप अपने कमेंट में अपने व्यूज़ मेरे को ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियोज़ अच्छी लग रही है तो दोस्तों लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। Thank you.